हमारा है 6400 रुपे पर 12.5 प्रतिशत ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रद्धी तता साधरन ब्याज में अंतर ग्यात कीजिए एक बार और जल्दी से बता दो, question clear दिख रहा है सभी को, आज तो दिक्कत नहीं हो रही है, question दिखने में देखो, सवाल हमारा क्या है, उस पर हम फिर से बात करते हैं, question हमारा है कि 6400 रुपे हैं, ठीक है, और rate of interest है हमारा 12.5 प्रतिशत, और समय है 2 साल, और आपको बताना है compound interest और simple interest का difference, ठीक है अब देखो, यहाँ पे अगर हम tree बना लें, तो हमारे लिए answer निकालना बहुत आसान हो जाएगा, देखो कैसे दो साल का सवाल है, यह मैंने लिखा पहला साल, यह मैंने लिखा दूसरा साल, देखो within seconds इसका answer आजाएगा, बहुत easy है मुझे बताओ, साड़े 12% की fraction value क्या होती है, एक बटे 8, इस पर हमने कल बात की थी, ठीक है अब देखो, 6400 रुपे का एक बटे 8 क्या होता है, 6400 रुपे का एक बटे 8 होता है 800 रुपे मतलब पहले साल भी ब्याज 800 लगेगा, दूसरे साल भी ब्याज 800 लगेगा, और दूसरे साल पर, पिछले साल के ब्याज पर ब्याज लगेगा मतलब 800 का फिर एक बटे 8 ब्याज लगेगा, कितना लगेगा 100 ठीक है अब आपसे पूछा है ध्यान से सुनो आपसे पूछा है साधरन व्याज और चक्रिदी व्याज में अंतर तो आपका आंसर आएगा ये वाला 100 अब आप पूछोगे क्यों देखो सिंपल सा क्वेश्चन है अगर मैं आपसे कहूँ कि बताईए यहाँ पे साधरन व्याज क्या है तो आपको पता है यहाँ पे साधरन व्याज क्या है 1600 ये 1600 रुपे क्या है ये simple interest है और अगर मैं आपसे पूछू हूँ कि बताईए compound interest क्या है तो compound interest में ये तीनों आजाएंगे 800, 800 और 100 तो compound interest कितना है 1700 तो आपसे दोनों का अंतर पूछा है, दोनों में अंतर कितने का है 100 का, तो ध्यान रखो ये जो उपर वाला पार्ट होता है ये साधरन ब्याज में भी होता है चक्रदी ब्याज में भी होता है चक्रदी ब्याज में एक्स्ट्रा क्या होता है जो फर्स्ट लाइन के अलावा होता है वो चक्रदी ब्याज है तो साधरन ब्याज और चक्रति ब्याज में अंतर केवल कौन create करेगा 100 इसलिए हमारे question का answer के आ जाएगा 100 रूपी ठीक है Simple question था हमारा ये और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में ये आगया होगा आगे हम बढ़ेंगे Question number 15 अब देखो यहां से हमारा type number 5 शुरू हो रहा है और ये वाले questions भी मैंने आपको कल करने के लिए दिये थे नहीं भी बने हैं तो कोई दिक्कत नहीं है इसको हम समझ लेंगे ठीक है? चल अब देखो यहां पे अगर repeat करना हो तो थोड़ा सा पहले बता दिया करो है ना क्योंकि सब हट जाता है इसलिए repeat का आपको पहले बताना पड़ेगा 2000 रुपे की धनराश्य पर दो वर्ष के लिए अब आज हम इसमें क्या देखने वाले हैं? समझना मेरी बात 2000 रुपे हैं हमारे पास क्लियर बात यहां तक अब यहां मैं आपको एक छोटी सी नई चीज और सिखाऊंगा आखरी चीज नहीं तो आप बोलोगे सर कितनी सारी चीज़े आप बता रहे हो एक चीज और सीख लो बस यह चीज जो टेकनीक है जो ट्रिक है यह आपको यहीं कामाना है और यह ट्रिक नहीं है यह बच्चा बच्चा जानता है और यह आपको हर जगह मिल जाएगा मैं आपको डारेक्ट मेथट बता देता हूँ क्योंकि देखो अगर आप यहां पे फ्रेक्शन लगाओगे चार परसेंट को अगर फ्रेक्शन में बदलोगे तो एक बटे पच्चिस तीन परसेंट को बदलोगे तो वो तीन बटे सौ ही रहेगा तो पहले साल क्या होगा पच्चिस में एक जुड़कर अभी ट्रिक नहीं बता रहा हूँ नॉर्मल मेथट बता रहा हूँ फिर ये क्या हो जाएगा आपका 100 से 103 फिर इसको हल करने में थोड़ा आपको टाइम वेस्ट होगा तो यहाँ पे अपनी ये वाली मेथट जो है ये क्या हो जाएगी फेल हो जाएगी इसमें मजानी आएगा दूसरा अगर आप एक और तरीका लगाना चाहो कि 2000 रुपे हैं पहले साल ब्याज लगा 4 परसेंट तो 104 बटे 100 दूसरे साल ब्याज लगा 3 परसेंट 103 बटे 100 इसको हल कर लोगे तो भी जल्दी आंसर आजाएगा पर मैं यहाँ पर आपको तीसरी मेथड बता रहा हूँ जो इसके लिए ट्रिक तो नहीं बोल सकते पर इसको easy जरूर बना देगी ठीक है आपने एक रूल पड़ा होगा a plus b plus ab upon 100 इससे आप करो एसे questions का आंसर हमेशा जल्दी आएगा जब भी rate अलग-अलग हो तो आप इसको use कर लेना ठीक है यह करने का सबसे best तरीका है यह और सीखलो इसके बाद आप कोई नई चीज नहीं आएगी जितना आपने पड़ा है अब उन्हीं को सबको हमें use करना है और यह आपने पड़ा होगा प्रतीशत में प्रतीशत में हम decrease, decrease से है ना छोटा सा rule है अगर बहुत कठीन होता तो मैं खुद आपको यह rule नहीं बताता पर इससे question बहुत आसानी से solve हो जाएगा इसलिए calculation कम रहेगा इसके लिए मैं आपको यह तरीका बता रहा हूँ दो-तीन questions देखना आपसे बनेगा मैंने आपसे पहले भी कहा है कि अगर मुझसे आपको सीखना है तो बस थोड़ा सा सबर रखो, patience रखो और सारी चीज़े आपको समझ में आएगी बस जितना मैं बताते जा रहा हूँ उसको देखते चलो आप तो नई भी समझ में आ रहा है बस देखते रहो दो-तीन questions के बाद आपको चीज़ें अपने अगर पहले साल 4% ब्याज लगे, दूसरे साल 3% ब्याज लगे, तो दो साल का टोटल चक्रिदी ब्याज कितना होगा, 7.12, अब आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल एकदम, 2000 रुपे का 7.12% निकालना है, ठीक है, अब अगर आप यहां से इस दशमलो को हटा दो, तो नीचे 2.0 बढ़ जाएंगे, तो उपर आपका केबल क्या बचेग उपर आपका बचेगा, 712, बटे 10,000, समझ में आया, 100 और दशमलो के बाद 2 अंक थे, तो मैंने 2.0 लगा दिये, 3.0 से आपके 3.0 गए, 712 का दुगना करोगे, तो यह आएगा, 1424 और दशमलो, एक अंक के बाद लगेगा, 1424 और एक अंक के बाद दशमलो, आपका आंसर आ इससे समझ में आया, यस, और ये मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मेरा कोई तरीका है, सबसे कॉमन तरीका है, पर ये तरीका आपको तभी यूज करना है, जब rate अलग-अलग हो, पहले साल का अलग, दूसरे साल का अलग, तीसरे साल का अलग, तब इसको यूज करो, अगर 3 साल भी होंगे ना तब भी इसी को use करेंगे मैं आपको बताऊंगा कैसे पर इससे सबसे best है इससे solve करना तो हम इससे हमारे सारे questions करेंगे ठीक है समझ में आया यहां आपने रग दिया 4 यहां रग दिया आपने 3 यहां 4 तिया 12 बटे 100 और अगली बार क्या है आप इसको बहुत बारा और 100 का भाग दोगे तो बिना मेहनत के फटा फट आपका answer आजाएगा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा मान लो यहां पे rate होता 6% और 7% तो बताओ क्या करते तो 6 और 7 कितना होता तेरा 6-7 42 42 में 100 का भाग दोगे यहां गया 13.42 तो आपको answer लाने में बिलकुल भी दे ठीक है तो हमने क्या किया एक बार और में जल्दी से repeat कर रहा हूं हमारे पास rate 4% और 3% था तो A प्लस B A प्लस B मतलब 4 और 3 7 और A गुणा B चारतिया 12 बटे 100 12 बटे 100 मतलब 7 और 12 बटे 100 मतलब दशमलो 12 यह दोनों जोड़के बन गए 7.12 मैंने कुछ नहीं करा है 2000 रुपय का 7.12% निकाला है तो बटे में 100 और दशमलो के बाद 2 अंख है तो नीचे 2 जीर और लगेंगे हल किया डारेक्ट हमारा आंसर आ गया 142.4 ठीक है चल अभी और 2-4 क्वेस्टन करेंगे बहुत अच्छे समझ में आएगा इसकी PDF आपको टेलिग्राम ग्रूप पे शान तक मिल जाएगी और अपसे जितना भी हमारे डेली की क्वेस्टन होंगे सारी PDF में आपको प्रवाइड करते आगे हम बढ़ते हैं अगला सवाल देखिए सोलवा सवाल ठीक है नहीं जी भगवान वर्ग 3 में compound interest नहीं आता है जितने भी बच्चे जो समविदा वर्ग 3 की तयारी कर रहे हैं उन बच्चों के लिए मैंने शाम को एक calculation वाली series स्टार्ट किये जिसमें मैं 10 वीडियो अप तो आप बहुत जरूर देख लेना रोज शाम को और वो सब के लिए काम किये वो SSC banking जिसकी आप तयारी कर रहे हो अगर आपको गुणा भाग जोनना मतलब calculation अच्छा करना है तो आपके लिए 10 वीडियो की series आ रहे है शाम को वो आप रोज देख लिया करना आपको उसे बह आपको सिंपल दविनर्स इंस्टिट्यूट सर्च करना है आपको मिल जाएगा चलो वाई सुधिर थेंक्यू पटना से देख रहे हो आप चलो आज आओ इदर अब हमारे पास दिया हुआ है उसको देख लेते हैं 10,000 रुपए हमें कहा गया है एक rate of interest 10% है एक rate of interest 12% है देखो बहुत आसान a plus b plus a into b upon 100 बस इतना सामें use करना है ठीक है अगर दो अलग-अलग rate है तो इतना तो हम direct लिख सकते हैं 10 और 12 कितना हो जाएगा 22 इतना तो लिखी लो plus 10 और 12 का अगर गुणा करेंगे तो 12 और 10 कितना होगा 120 बटे 100 ठीक है 120 बटे 100 को अगर 120 बटे 100 को हल करोगे तो यह आएगा 1.2 आएगा पर यह 0 से 0 कट जाएगा 12 में 10 का भाग दोगे 1.2 तो 22 प्लस 1.2 टोटल बन जाएगा आपका 23.2 प्रतिशत तो आपको कुछ नहीं क प्रतिशत निकालना है नीचे दो बार 100 लिखा दशमलो का एक जीर ओर बड़ा इससे यह कैंसिल हो गया तो यह आगे आपका 2320 रुपे है ठीक है पर यहां पर एक और चीज़े आप से पूछा है चक्रत्दी व्याज जोड कर मतलब मिश्रधन बताना है कोई दिक्कत नहीं इसमें अपना मूलधन 10,000 ओर जोड दो आंसर आ जाएगा 12,320 रुपे है कोन सा ओप्षन है बी समझ में आया rate of interest कहा जाए या चलो ठीक है एक काम करो इसको करी लेते हैं 5,000 रुपे पहले 2% ब्याज लगेगा फिर 3% ब्याज लगेगा और फिर उसके बाद 4% ब्याज लगेगा इस बार 3 साल के लिए ब्याज की दर जो है अलग-अलग है अब इसको ध्यान से सुनना क्या करेंगे तो पहले हम क्या करेंगे पहले हम इन दोनों का आंसर लाएंगे अभी आप 4 को छोड़ दो पहले आपके बल 2 और 3 पे ध्यान दो तो देखो 2 और 3 कितना हो जाएगा 5 ठीक है और 3 और 2 का गुणा होगा 6 6 में 100 का भाग दोगे तो 06 आएगा इतना डारेक्ट लिग दूँ चलेगा कोई दिक्कत तो नहीं है कुछ नहीं किया मैंने अभी आप 3 साल को मत देखो आपके वल पहले और दूसरे साल को देखो तो 2 और 3 परसेंट का 3 और 2 हो जाएगा 5 तीन दुनी 6 6 में 100 का भाग दिया यह आ गया अब हम क्या करेंगे यह अभी क्या है पहला और दूसर साल का यह है इसके साथ हम तीसरा साल मिलाएंगे वो कौन सा है 4 परसेंट तो हमारा यह वाला जो सुत्र है इसको हम दुबारा यूज करेंगे ठीक है तो देखो अब हम क्या करेंगे बापस से अब हमारे पास यह क्या है A है और यह क्या है B है तो 5.06 प्लस 4 प्लस 5.06 इंट इतना हम करेंगे तो अगर आप इन दोनों को जोड़ोगे तो ये तो आगया आपका 9.06 ठीक है और अगर इसको solve करोगे तो ये आ जाएगा आपका 20 और 6 इंटु 4 24 और 2 अंग के बाद प्लस 2 अंग टोटल ये हो जाएगा ठीक है इसको प्लस कर लो तो 9.06 प्लस ये देखो दशमलो के बाद है ना 2024 इनको सबको जोड़ लो तो ये आगया आपका 24 ये आगया 6 ये आगया 2 ये आगया 9 तो अगर 3 साल तक ब्याज की दर अलग-अलग होगी तो पहले हमने 2% और 3% का निकाला 5.06 फिर इन दोनों से जो 5.06 आया था उससे और इससे कॉंबिनेशन बना कर हमने 3 साल का टोटल ब्याज लेकर आए 9.2624 बताओ जल्दी से समझ में आया अब हमें कुछ नहीं करना है 5000 का 9.2624 इतना ब्याज निकालना है ये तो आप खिर निकाल लोगे पर पहले म कुझे बताओ कि समझ में आया या नहीं आया ठीक है चलो एक बार फिर से में रिपीट कर देता हूँ सुनो मेरी बाद एक बार फिर से में बता रहा हूँ ध्यान से समझना देखो हमारे पास यहाँ पे जो rate of interest है पहले साल का 2, दूसरे साल का 3, तीसरे साल का 4 तो तीनों को एक साथ use नहीं करेंगे पहले पहले और दूसरे का निकालेंगे तो 2 और 3 से क्या आएगा? 2 और 3 कितना होता है? 5 और फिर इनका हम गुणा करते हैं 3 और 2 का गुणा करेंगे, 3 दूनी 6, 6 में 100 का भाग देंगे, तो कितना आएगा? 5.06 अगर केबल 2 और 3 परसेंट होते हैं, तो इन दोनों से क्या आता? 5.06 अब हम 5.06 दो साल का भ्याज है, और तीसरे साल का भ्याज 4 है, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो यहां रखेंगे 5.06 प्लस 4 प्लस 5.06 इन्टु 4 डिवाइड़ बाइ 100 तो इसको अगर आप जोड़ोगे तो यह तो आगया 9.06 ठीक है? इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो 6 इन्टु 4 हो जाएगा 24, 5 और 4 हो जाएगा 20 और 2 अंक, प्लस 2 अंक, टोटल यह लग जाएगा ठीक है? अब सबको हम जोड़ेंगे, तो सबको जोड़ने पर आएगा 24, यह हो गया 6, 2 और 9 तो अगर तीनो साल का टोटल चक्रित दिव्याज कहा जाए, तो वह आएगा 9.2624% ठीक है? देखो बिल्कुल, प्रैक्टिस होगी ना, तो इसमें जादा टाइम नहीं लगेगा और अगर आपको थोड़ा सा टाइम भी लग रहा है, तो आप समझ लो कि यह बाकी तरीकों से सबसे आसान है बाकी तरीकों में इससे भी जादा टाइम लगेगा, है ना, इसलिए यह इसको solve करने का सबसे easy तरीका है अब आपको क्या करना है, केवल 5000 रुपे का, क्योंकि आंसर सारे exact है, इसलिए हम approximate नहीं लगा सकते 9.2624% निकालना है, ठीक है, और यहाँ दशमलो है, दशमलो के बाद 4 अंक है, तो 4 0 नीचे और लगेंगे, ठीक है तो आपके 3 0 से 3 0 तो cancel हो गए, 5 का जल्दी से गुणा कर देते हैं, दशमलो हमने हटा दिया है 5 का गुणा किया, 5 into 4, 20 का 2, 10 और 12 का 2, carry हो गया आपका 1, 5 6 30 और 31, carry हो गया 3, 10 और 3 13 का 3, फिर से carry 1, 5 9 45 और 46 ठीक है, और नीचे कितने 0 है, 4, तो 1, 2, 3, 4, आपका यहाँ पे 3 0 है, तो यह आपका answer हो जाएगा इस 0 को हम छोड़ देंगे, 463.12, option number B, यह होगा answer ठीक है, आप इस question को बाकी method से करके देखना आपको बहुत time लगेगा, आपको लग रहा है अगर पहली बार पढ़ रहे हो, तो लगेगा कि यह long है, बाकी आप दूसरी method से compare करोगे तो यह बहुत आसान है, इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आईगी आपको ठीक है, clear है, चलो, अब मैं आपको एक question करने के लिए दे रहा हूँ और तीसरे साल के लिए ब्याज की दर अगर 3% हो, तो बताओ, तीनों साल का total चक्रिद्धी ब्याज का percentage बता दो बस इस question को छोड़ो, मैंने आपको इसी normal question दिया है, जल्दी से बताओ, इसका percentage क्या आएगा देखो, गोजिशन tree method लगा सकते हो, पर फिर calculation इससे ज़्यादा करना बढ़ जाएगा बहाँ पे, है ना, तो वो बहुत complicated होगा, इसलिए tree method से मत करो हाँ, थोड़ा बहुत approximate करोगे, तो आप उसको touch कर दोगे, कोई दिखकर नी उसमें ठीक है भई, देखो, तो मैंने आपसे कहा 1%, 2%, 3%, सब का आप मुझे इखटा बताओ, कैसे करेंगे, तो पहले हम इन दोनों को solve करेंगे, इन दोनों को अगर आप solve करते हो, तो एक और दो, देखो direct करने की कोशिश करोगे, तो फायदे में रहोगे, अगर आप बच्चों ज पर टाइम आप बहुत सारा वेस्ट कर दोगे, तो इसलिए इसको बस दिमाग में रखो, तो आप पहले क्या करोगे, 2 और एक 3, ठीक है, फिर इन दोनों का गुणा होगा, 2 एकम, 2 और 2 में 100 का भाग दोगे, तो वो आएगा 0.02, इतना समझ में आया, तो इन दोनों को अग प्लस 3.02 into 3 divided by 100, तो इन दोनों को आप अगर प्लस करते हो, तो ये तो आगया आपका 6.02, और अगर इन दोनों को ध्यान से देखो, तो ये हो जाएगा आपका 3 दूनी 6, 0 और 9, और नीचे 2 अंग प्लस 2, टोटल 4 हैं, ये हो जाएगा, अब बस जोड़ दो, 6.02 प्लस 0906 और सबको बस जोड़ देना है आपका, ये 0, 6 हो गया, 9 और 2, 11 और ये आपका 6, तो 6.11, 0, 6 परसेंट, हमारे प्रेश्न का परसेंटेज में आंसर होगा, अच्छा है, एक्जायम की चिंता बाद में करना, पहले आंसर दो, है ना, अभी जो माहोल है, उसके हिसाब से वेकेंसी के बारे में भी कहना बहुत मुश्किल है, इसलिए एक-एक एक्जायम का बारबर मत पूछो, यहां ध्यान दो, जो मैं सिखा रहा हूँ, चली, ओके, आगे बढ़ते हैं, समझ में आगया होगा सभी को, तो हमारा अगला क्वेश्चन अब इससे थोड़ा सा टफ होने वाला है, नेक्स्ट क्वेश्चन और मज़ेदार है, और आप इस क्वेश्चन को देखो, आपको समझ में आएगा कि इस बार क्वेश्चन में दिक्कत क्या है, ठीक है, अब अगले क्वेश्चन में आपको यहाँ पर दिक्कत क्या है, कि यहाँ पर rate of interest, अब अपना जो फॉर्मूला है ना, वो अब यहाँ फेल हो जाएगा, देखो, ट्रिक कहाँ फेल हो जाती है, जब rate इस तरीके से आजाएगी, 12, 1 by 2, 14, 2 by 7, तो अब यहाँ पर हमें दिक्कत आएगी, और मैंने आपको कल काफी सारे questions कराए थे, और मैंने कहा था कि अगर कभी भी rate fraction में हो, तो best आप fraction वाली ही method लगाओ, कोई साभी question हो, method हमेशा कुन सी यूज करना है, fraction वाली, ठीक है, तो इसको हम ज़रा जल्दी से समझें, कि यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, देखो, हमारा सवाल है कि 8,960 रुपे हैं, पहले साल हमें ब्याज लगाना है 12%, ठीक है, दूसरे साल हमें ब्याज लगाना है 14, 2,7% और तीसरे साल हमें ब्याज सब लोग समझना, इधर ध्यान दो, और अब आप लोग सॉल्प कर रहे हो, तो करके देखो, नहीं तो फिर यहाँ देखो, कैसे करेंगे, आपको पता है, 12.5% की fraction value क्या होती है, एक बिटे 8, ठीक है, 14 से 2 बिटे 7 की fraction value क्या होती है, एक बिटे 7, और 10% की fraction value क्या होती है, यह तो आपको पता, यह बच्चा-बच्चा यह चीज जानता है, अब हम क्या करेंगे, जो हमने कल काफी practice करी थी, principle और amount, मतलब मूलधन और मिश्टधन का अनुपाद बनाएंगे, यह मूलधन है, यह मिश्टधन है, तो देखो, पहले साल, 12.5%, मतलब 8 पर 1 रुपे ब्य ब्याज लगा, 9, दूसरे साल 7 में एक ब्याज लगेगा, मतलब 7 से बढ़के क्या हो जाएगा, 8, तीसरे साल 10 पर 1 ब्याज लगेगा, तो 10 से क्या हो जाएगा, 11, देखो, अब अपना जो A प्लस B वाला फॉर्मूला है, वो फेल हो जाएगा, क्योंकि इन से हल करने में ब 11, अच्छी बात यहाँपर यह है कि यह कैंसिल हो रहा है, अगर कैंसिल हो रहा है, तो आप कर सकते हो, और कुछ तो कैंसिल हो NE रहें, तो गुणा कर दो, इधर बचा 7 और 10 सत्तर, ठीक है, और इधर बचा 9 और 11 कितना हो गे, 99, कि अगर 70 रुपे हो गे, तो वो 99 बन जाए दोनों में अंतर कितने का है 29 का और ये 29 क्या है आपका चक्रविद्धी व्याज है अब देखो अपना question बहुत आसान 8960 ये क्या है ये मूलधन है तो मैंने आपको कहा था कि मूलधन है तो भाग भी किसका देंगे मूलधन का ठीक है और पूछा क्या है आपसे चक्रविद्धी व्याज तो चक्रविद्धी व्याज कितना है अपना 29 29 से हम गुणा कर देंगे ठीक है तो ये आपका cancel हो गया 7 से आप अगर इसको cancel करोगे तो 7 एकम 7 फिर हो जाएगा आपका 7 दुनी चवदा और 7 इंटू 8 56 और यहां गया 29 अब हमें इन दोनों का गुण करना है अब मैं गुणा करने के पहले एक छोटी सी चीज देखूंगा कि अगर 8 और 9 का गुणा करें तो क्या आएगा 71 क्या आएगा 72 8 इंटू 9 72 का 2 देखो कोई option में 2 आ रहा है क्या बिल्कुल तो यही अपना answer होगा ठीक है गुणा भी कर लेंगे तो भी हो जाएगा न यह सबसे अच्छा तरीका रहेगा अपने question को solve करने का हाँ जी पवन विल्कुल अलग-अलग ब्याज निकाल के हम कर सकते हैं उससे भी answer सेम आएगा पर थोड़ा सा time जादा यह जो तरीका है सारे तरीकों में सबसे कम समय लेने वाला तरीका है बाकी answer सबसे आएगा आप tree method बना लो अलग-अलग ब्याज निकाल लो उससे भी answer आजाएगा ratio जो होते हैं उनसे कर सकते हैं पर सबसे easy हमारा यह वाला तरीका रहेगा चलो 25 तक याद कर लिया है बहुत अच्छी बात है शिवानी समझ में आगया सभी को जल्दी से बताओ किसी को नहीं समझ में आया है तो बताओ फिर अगले question की तरफ हम बढ़ें एक बार और बता दू देखो साड़े 12% का मतलब 1 बटे 8, 14 से 2 बटे 7 मतलब 1 बटे 7, 10 परसेंट मतलब 1 बटे 10, जल्दी से देख लो एक बटे 8 का मतलब क्या होता है आपको पता है नीचे हमेशा मूलधन होता है और उपर हमेशा ब्याज होता है एक बटे 8 मतलब की 8 पर एक रूपे ब्याज लगा तो 8 में एक जुड़ा 9, 7 में एक जुड़ा 8, 10 में एक जुड़ा 11 अगर कुछ common है तो काट सकते हैं अगर मानलो common नहीं होता तो तीनों का गुणा करते हैं पर 8 से 8 कट गया 7 और 10, 70, 9 और 11, 99 ये 70 क्या है? मुल्धन है और 99 क्या है? मिश्धन है और दोनों में अंतर कितने का है? 29 का ठीक अब क्योंकि 8960 मुल्धन है तो मुल्धन में भाग भी किसका देंगे? मुल्धन का और गुणा करेंगे हम ब्याज का मतलब 29 का और हमने यहां इकाई यंग से ही काम लगा लिया अगर अदर्वाइस नहीं होता तो फिर हमें गुणा करना पड़ता अब देखो अगर मानलो आपका गुणा भी करना पड़ जाए तो क्या करोगे? 128 में 29 का गुणा करना है ठीक है? सुनना बात में लिग तो अगर इसको थोड़ा सा आसान बनाए तो मुझे बताओ क्या 128 को ऐसा नहीं लिख सकते? 128 को मैं लिख दूंगा 100 प्लस 28 गुणा 29 तो अब देखो बहुत आसान है एक बार 29 का गुणा 100 में करना है तो एक बार 29 का गुणा 100 में करा तो कितना आ गया? 29,00 अब एक बार 29 का गुणा 28 में करना है देखो कल मैंने एक वीडियो भी डाला था मल्टिप्लिकेशन का आपको याद होगा तो आप पे ले 8 और 9 8 इंटू 9 72 का दो हासिल का 7 8 दुनी 16 और 9 दुनी 18 तो ये आपको कितना होगे? 32, 33, 34 34 और 7 होगे? 41 का एक हासिल का 4 2 दुनी 4 और 4 8 ठीक है? 4 और 4 होगे 8 तो आपको बस इसमें 812 जोड़ना है ये आगे आपका 12 8, 16, 17 और 3, 37, 12 ये हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया तो इसे ब्रेक कर लोगे जल्दी गुणा हो जाएगा ये कल मैंने वीडियो डाला था कि ये कैसे किया है? आप वो देख लेना clear? तो ऐसे हम थोड़ा calculation अपना आसान बना सकते हैं खुश्वू एक बटे आठ कैसे आया? मैं आपको बता रहा हूँ बाकि आप percentage का वीडियो देखो ये सब में पहले बता चुका हूँ है ना जैसे आप 12.5 बारा परसेंट को solve करोगे तो साड़े बारा परसेंट मतलब बारा दुनी चौबिस और एक पच्चिस पच्चिस बटे दो और percentage का 100 पच्चिस से कटेगा ये आठ बार इसलिए हम इसको एक बटे आठ लिखते हैं percentage की class देख लो ये सब चीजे में बता चुका हूँ ठीक है? चलो अगला हमारा सवाल है 25,600 रुपे की राशी साड़े बारा प्रतीशत की दर पर यहां प्रतीशत डबल हो गया है साड़े बारा प्रतीशत प्रतीवार्शी की दर से 2 वर्ष 6 माह का चक्रिद्दिव्याज ग्याद करें चलो बहुत अच्छी बात है अब देखो यहां पर क्या होगा अब मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि कभी भी आपसे कहा जाए कि 1 वर्ष 3 माह का चक्रिद्दिव्याज बताओ 2 वर्ष 6 माह का चक्रिद्दिव्याज बताओ या फिर आपसे कहा जाए या फिर इनी को ऐसे लिखते ना कि डेढ़ साल, धाई साल, तो इनसे confuse मत होना, फिर आपसे कहा जाए कि दो वर्ष, दो वर्ष, 73 दिन का ब्याज बताओ, तो ये सारे questions का, अब मैं आपको solution बताने वाला हूँ, कि इनको हम कैसे करेंगे, देखो, इन में भी again, बहुत सारी methods होती है, मतलब जो हमने किया है, उनी से कर सकते, नहीं method नहीं है, पर हम यहाँ पर tree method भी लगा सकते हैं, fraction भी लगा सकते हैं, ratio भी लगा सकते हैं, पर मेरा यहाँ पर suggestion रहेगा, कि कभी भी ऐसे question आए, कि जब आपको समय महीने या दिन में दिया रहे, तो best है कि आप यहाँ पर tree method लगाएं, ठीक है, अब यह tree method क्या है, सबसे पहले दिन मैंने आपको सिखाया था, आज मैं फिर उसको detail में आपको बताने वाला हूँ, चलो, समझ में आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, मुझे भी अच्छा लग रहा है, अगर आपको समझ में आ रहा है तो, देखो अपने clear नहीं देख रहा है, तो अपने mobile पर quality थोड़ी सी आप बढ़ा लो है ना, उससे दिक्कत हो सकती है, चलो, अब एक बार question ज़रा ध्यान से समझना, 25,600 रुपे, ठीक है, rate of interest हमारा साड़े 12% है, और समय हमसे कहा गया है, कि दो वर्ष 6 माहा का चक्र बृद्धी ब्याज बताओ क्या होगा, अब मेरी एक बात सुनना, कभी भी आपसे अगर कहा जाए कि दो वर्ष 6 माहा, तो आप उसको round figure में लो, हम हमेशा क्या करेंगे, दो साल, तीन साल, चार साल का पहले निकालेंगे, आपसे बोला है दो वर्ष 6 माह, दो साल से अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा है, तो आप तीन साल का ब्याज निकालो पहले, अगर आपसे बोलते एक वर्ष एक माह, एक साल से अगर थोड़ा सा भी जादा है तो दो साल का पहले निकाल लो, मेरी बात समझना, आप से बोला है दो साल 6 महीने, पर मैं आप से बोल रहा हूँ कि पहले आप 3 वर्ष का निकाल लो, फिर देखेंगे क्या करना है, है न, अभी आप 2 वर्ष 6 महीने पे ध्यान मत दो, आप 3 वर्ष पे निकालो, तो देखो जरा, मैं क्या करूंगा, यहां मैं लिखूंगा पहला साल, यह मैंने लिख दिया दूसरा साल, और यह मैंने लिख दिया तीसरा साल, ठीक है, और आपको पता ही है, जस्ट अभी हमने देखा था, 12.5% का फ्रेक्शन क्या होता है, एक इसकी बात है, तो आट का गर मैंने भाग दिया, आट तीया 24, आट डुनी 16, तो बात समझना, पहले साल भी भी ब्याज कितना लगेगा, 32, दूसरे साल भी ब्याज कितना लगेगा, 32 और तीसरे साल, तीसरे साल को भी रोख लो चलो, ठीक है, फिर पहले साल का वियाज 32, ब इस पर भी आपको ब्याज देना है तो 32 का 1 बटे 8 चार सो इस पर भी ब्याज देना है तो 400 का 1 बटे 8 देखो 400 का 1 बटे 8 क्या होता है 50 ठीक है इतना बताओ जल्दी से समझ में आया पहले साल का ब्याज 32 दूसरे साल का ब्याज भी 32 पर दूसरा साल क्या बोलेगा मुझे पि 32-22 का एक बकस्टHHH कितना होता है ,400 यह आगया , ठीक hacks , तीसरे साल पे , पहले तो बयाज लगेगा , 32 जो मूलधन पे लग रहा है , फिर पहले साल के बयाज पर बयाज , दूसरे साल के बयाज पर बयाज और इस बयाज पर भी ब्याज ये टोटल हो गया अब अगर मैं इन सब को जोड देता हूँ तो इक कितने साल का ब्याज होगा तीन साल का पर हमसे तीन साल का नहीं पूछा है हमसे पूछा है दो साल छे महीने का है देखो मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा बाकी एक बार समझ लोगे तो बहुत जल्दी कर लोगे इसे सवालो को ठीक है अब हम आगे देखेंगे कि इसका क्या किया जाए सुनना वागे बाद मेरी ध्यान से है ठीक है तीसरे साल का टोटल ब्याज कितना है तो देखो तीसरे साल का ब्याज है 32 और ये हो गया आपका 800 मतलब 4000 और ये आपका 50 ठीक है 32,400 और 400 800 मतलब 4000 4050 अब ये बताओ कि ये जो total 4050 है और 6 महिने का तो अगर मैं इसका आधा कर दूँ, तो ये 6 महिने का ब्याज नहीं हो जाएगा, तो 4050 का आधा क्या होता है, 2025 और अब हम सब को जोड़ देंगे, देखो, पहला साल, दूसरा साल, और ये तीसरे साल का आधा, मतलब 6 महिने का ब्याज, सब को जोड़ो, तो ये आगे आपका 25 ये आगे आपका 6 और 28, 3, 3, 6, 2, 8, तो आंसर आजाएगा आपका 8,000, कहीं कुछ mistake करिए क्या हमने, एक बार check करो ज़रा कहीं कोई कड़बड हो ही है क्या, 32, 36, 4,050, 4,050 का आधा हो जाएगा अपना 20, 25, 6, 3, 3, 6, 2, 8, ठीक है, maybe option wrong हो सकता है, तो अपना correct आंसर जो होगा वो होगा 8,825, ठीक है, option में थोड़ा सा गड़बड है, इसको हम सही कर लेंगे, correct answer होगा हमारा 8,825, देखो, इतना समझो, फिर मैं आपको बता रहा हूँ, देखो हमने क्या किया, आप से बोला था, 2 साल 6 महीने का व्याज बताओ, मैंने कहा कि आप 3 साल का व्याज निका बताओ, तो हमने क्या किया, देखो, ये कितने महीने का व्याज है, 4,050 जो है, कितने महीने का व्याज है, 12, पर आप से पूछा कितने महीने का है, केबल 6, तो इतना सा कर लेंगे, अगर वो आप से बोलते कि 2 साल 2 महीने का व्याज बताओ, तो क्या करते, 2 साल का तो निका बिल्कुल इंदोर आओगे तो मुझसे जरूर मिलना एक बार जल्दी से मुझे बता दो समझ में आया या नहीं आया ये पूरे 12 महीने का ब्याज है अब आपसे जितने महीने बोलेंगे उसका गुणा कर देना आपसे बोला था 6 महीने का ब्याज बताओ तो भई ये 12 महीने का ब्याज है तो 6 महीने का ब्याज क्या होगा इसका आधा कर देंगे आपसे बोलते कि नहीं मुझे केवल 3 महीने का ब्याज बताओ तो नीचे तो हमेशा 12 ही आएगा आपसे बोलते 3 महीने का ब्याज बताओ 3 से गुणा कर देते तीन से कटता है, चार बार, चार का भाग दे देते, तो जो बोलेंगे, वो आप कर सकते हो, ठीक है, जल्दी से यस या नो लिखके बता दो, यह मैंने आपको सबसे पहले दिन सिखाया था, यह ट्री बनाना, कि यह ट्री कैसे बनता है, यह मैंने आपको सबसे पहले दिन बता में बोला जाए कि दो वर्ष, 73 दिन का चक्रिद्व्याज कितना, ठीक है, तो मैंने क्या कहा, दो साल से अगर थोड़ा भी जादा है, तो आप 3 साल का निकालो, एक साल से थोड़ा भी जादा है, तो 2 साल का निकालो, फिर उसको में एड़्यस्क कर लेंगे, अब मेरी बात पूरे तीसरे साल का ब्याज है एक साल का ब्याज है पर उन्होंने बोला है सिप 73 दिन का ब्याज बताओ तो देखो जैसी सवाल दिन में आया ये कितने दिनों का ब्याज है 365 का देखो महिने में सवाल होगा मैं 12 का भाग दूँगा दिन में सवाल है 365 का भाग दूँगा और उन्होंने बोला है कि सिप 73 दिन तो भी 4,050 अगर 365 दिनों का ब्याज है तो 73 दिन का ब्याज कितना बस तो देखो सबसे अच्छी बात यह है कि 73 से यह 5 बार कटता है और 5 से यह कट जाएगा 5 इंटू 8 और 0 तो बस 810 जोड़ दो आंसर आ जाएगा तो यह आगया आपका 10 यह हो गया आपका 8,2,10,6,16,336,7 7610 यह अपना अंसर आ गया बस इतना सा करना है समझ में आई बात सबसे अच्छा तरीका में बता रहा हूँ और बहुत सारे तरीके हैं पर हमेशा ट्री बनाओ बेस्ट है हमेशा संख्या है बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी और अगर दोस डेड़ साल का बोलते तो और यह पहले साल का ब्याज और यह दूसरे साल के ब्याज को आधा कर दो जोड़ दो डेड़ साल का ब्याज आ गया बस देवेंद्र घंटे में कभी सवाल नहीं आएगा या तो सवाल महीने में आएगा या दिन में आएगा इससे ज़्यादा सवाल मैंने आज तक नहीं देख अगर लीप एर कुछ होगा तो वो कहेंगे, बाकी आपको कुछ नहीं बोला है तो 365 का भाग देना है, इतना मस्त सोचा करो ज़्यादा, चलो, very good, आगे बड़े, next, अगला हमारा क्वेस्चन है, जो आप लोग को करके बताना है, है ना, क्वेस्चन नमबर 20, पचास जार रुपे की राशी पर 6 प्रतिशत वार्शिक दर से डेढ़ वर्ष का चक्रित दिव्याज क्या होगा, अब मैं चाहूंगा कि ये तो आप लोग करके बताओ, है ना, कल ह हम लोग और चीजे इंपोर्टेंट वार्शिक, अर्धवार्शिक ये सारे कॉंसेट भी हम अगला पढ़ने वाले हैं, पहले जो दिक्कत होता था वो खतम हो गया, चलो बहुत अच्छी बात है, आप तो पूरा चैप्टर पढ़ो और फिर आप देखना अभी किष्ट वा कभी सिलेक्शन निले पाओगे, अगर आपको सिलेक्शन लेना है, तो हर चीज सीखो, ठीक है, मेरे साथ अगर आपको पढ़ना है, तो मेहनत करनी पढ़ेगी, मैं आपको कोई शॉटकट नहीं बता सकता कि बस ये चार चीजे पढ़ लो, ये दो सुतरे याद कर लो, नही और कोई भी सिलेक्शन निला पाएगा, इसलिए जो सही है, वो मैं आपको बताऊँ गा, मेहनत करनी पढ़ती है, मैं आपके साथ मेहनत करूँगा, आपको भी मेरे साथ मेहनत करनी पढ़ेगी, आराम से सिलेक्शन होगा, चल देखें, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 50,000 पर 6% ब्याज और डेड़ साल का, मैंने क्या कहा, कि अगर हमसे सवाल डेड़ साल का बोला है, तो हम पहले क्या करेंगे, पहले दो साल का बनाएंगे, और फिर दूसरे साल का आधा कर देंगे, तो देखो, पहले साल को यहां लिखूंगा, मैं दूसरे साल को यहां लिख दू देखो 50,000 का डारेक्ट 6% निकाल लो क्यों परेशान हो ना तो ये दो बार कट गया 506 का गुणा पहले साल का ब्याज 3,000 दूसरे साल का ब्याज भी 3,000 फिर दूसरा साल बोलेगा मुझे पिछले साल पर ब्याज दो तो 3,000 का बापस से 6% निकाल दो ठीक है 3,000 का अगर 6% निकालोगे 306 कितना आ गया 180 अब बात सुनना पहले साल का ब्याज कितना है 3,000 दूसरे साल का ब्याज कितना है 3,180 अगर मैंने इन दोनों को जोड दिया तो ये 2 साल का ब्याज हो जाएगा पर मुझे बताना के बल कितने साल का है, डेड़ साल का, 1.5 यर्ज का, तो मैं क्या करूँगा, इसका आधा कर दूँगा, ठीक है, तो पहले साल का ब्याज कितना, 3,000, और अगले 6 महिने का ब्याज, मतलब 380 का आधा, तो 380 का आधा करो, 2 से 1 बार कर जाएगा, 2 पंजे 10, 9 बार और 0, आपका करेक्ट आंसर होगा, 4590 रुपे, कौनसा उप्शन है, ये वाला, उप्शन नमबर D, बताओ भई, समझ में आया, कि नहीं आया, ठीक है, एकदम इजी, और एक्जैम में ज़्यादा चिंता मत करना, इजी क्वेस्चन्स ही आते हैं, है ना, यूट्यूब पे आजकल एक ये भी खेल चलता है, कि काफी कठीन क्वेस्चन बना के आपको दिखाया जाता है, और उससे आप घबरा जाते हो, और आप सोचते हो गया रहे हमें कुछ नहीं आता, बिलकुल चिंता मत करना, एक्जैम के पेपर्स देखना, आपको समझ में आएगा कि कठीन क्वेस्चन नहीं आते हैं, है ना, इजी क्वेस्चन आते हैं, मैथट पता होनी चाहिए, है ना, देखो एक बार जल्दी से बता रहा हूँ, 50,000 का 6%, 50,000 का 6% कितना होता है, तो ये हमने निकाला था 3,000 रुपए, तो पहले साल का ब्याज 3,000, अगले साल भी 3,000 होंगा, तो पहले साल का 3,000, दूसरे साल का 3,000, और दूसरे साल पर पिछले साल पर ब्याज लगेगा, तो 3,000 का 6%, 180, तो देखो, ये पूरे 2 साल का ब्याज है, पर मुझे चाहिए केबल आधा, 1,5 साल का ब्याज, तो ये तो पहला साल है, इसका आधा कर देंगे, तो 6 मह नेका ब्याज हो जाएगा टोटल 4590 आईए आगे बढ़े अगला सवाल एक और आपका इंतिदार कर रहा है चलो भाई इसका आंसर भी बता दो देखो इस बार आप से क्या कहा गया है आपे दो वर्ष 73 दिन क्या हो रहा इसको दो वर्ष 73 दिन का ब्याज आपको बताना है कर लोगे जैसे ही दो साल से थोड़ा सा जादा आया आप कितने साल का ब्याज निकालोगे तीन साल का और उसको एड़्जस कर दोगे ठीक है बिल्कुल मैं एक और वीडियो जल्दी लेकर आ रहा हूं कि यूट्यूब से पढ़ाई करनी चाहिए या नहीं और करनी चाहिए तो कैसे उसमें मैं बहुत सारे चीजें आपको बताऊंगा कि यूट्यूब पे एक्चुल में खेल कैसा चलता है इमानदारी से कितने लोग पढ़ाते हैं और कितने लोग उसमें बहुत सारी टेकनीक खेलते हैं तो ये चीजें में आपको लगे घजब हमारा दिमाग ऐसा चला नहीं तो ये सब questions बनाए हुए होते हैं और बच्चे उसमें उलज जाते हैं चलो, करें इसको solve तो हमारा सवाल है 2 साल 73 दिन तो मैं क्या करूँगा, देखो 10,800 16 सही 2 बटे 3 की fraction value क्या होती है, 1 बटे 6 इसका अगर 6 का भाग दें 6 कम 6, 6, 8, 48 तो देखो, पहले साल का ब्याज कितना लगेगा, 1800 दूसरे साल का ब्याज कितना लगेगा, 1800, और पिछले साल के ब्याज पर ब्याज, तो 1800 पे फिर से 1 बटे 6 लगेगा कितना आएगा, 300, ये हो गया, फिर तीसरे साल भी ब्याज लगेगा, तो तीसरे साल का ब्याज कितना, अठारा सो तो लगेगा ही, क्योंकि वो तो मूलधन पे लगता है, अब पहले साल के ब्याज पर ब्याज, तो अठारा सो का एक बटेच है कितना, तीन सो, इसका एक बटेच है, तीन सो, और इसका भी एक बटेच है, त ठीक है, अब देखो, पहले साल का व्याज है 1800, दूसरे साल का व्याज कितना है? 1800 और 300 कितना होता है? 2100 और अब चाहिए केबल 73 दिन का व्याज. अब मुझे बताओ कि ये तो पूरा साल भर का ब्याज है तो अठारा सो प्लस छह सो और पचास चौबिस सो पचास रुपए ये 365 दिन का ब्याज है जबकि हमें चाहिए केबल 73 दिन का ब्याज हारी बास समझें तो 73 से ये कैंसिल हुआ 5 बार 5 से इसको कैंसिल किया तो 5 इंटू 4, 9 और 0 तो सिर्फ 73 दिन का ब्याज होगा 490 सबको जोड़ देंगे तो ये आगे आपका 90 फिर क्या हो जाएगा 8, 4, 12 और 1, 13 का 3 कैरी 1 और ये 4 4,390 ये हमारे क्वेस्चन का आंसर है ठीक है? हाँ बिलकुल ट्रेन वाला नाओधारा ये सब चेप्टर्स भी आगे लेकर आएंगे अभी जो पढ़ा रहा हूँ वो अच्छे से सीखो आगे भी सारे चेप्टर्स हम लोग करेंगे ओके? चलो उम्मीद है समझ में आपको ये आगया होगा अब तो अब तो कोई दिक्कत नहीं है तीन महीने, चार महीने कुछ भी कहें महीने में सवाल है बारा का भाग दो जितने महीने पूछा उसका गुणा करो दिन में सवाल है 365 का भाग दो जितने दिन बोला है उससे गुणा कर दो अब एक question आपके लिए और अच्छा लेकर आया हूँ मैं यह सवाल है 86,400 रुपए 16,2,3% की वारशिक दर और आपको बताना है एक वर्ष दो मा में चक्रुद्दि व्याज कितना होगा कर लोगे क्या यह आपका homework रहेगा इसको कर लेना ठीक है यह homework है इसको आप करना और कल मुझे बताना इसका answer क्या आया ठीक है screenshot इसका ले लो और इसको कर लेना यह एक थोड़ा सा नया सवाल है आपके लिए जो हमने अभी किया है उससे हटके है इस सवाल को देखो यह बाला मैं करवाता हूँ आपको शिवानी डेली हमारी क्लास का टाइम रहता है सवा दस बजे से morning 10.15 सवा दस से रोज क्लास चलती है ठीक है बिलकुल देखो lockdown खुल भी जाएगा तो भी मैं पढ़ाते रहूँगा है पर lockdown को खुलने दो चलो क्लियर है अब यहाँ पे क्या दिक्कत है वो समझते हैं एक निश्चित धनराशी अभी दक हमारे प्रश्णों में क्या हो रहा था कि मूलधन दे देते थे बस calculate करना था इस बार गड़वड यह है कि आपको rate of interest दे दिया है 14.28 और मैंने आपको पहले भी कहा है कि दशमलो और भिन्न दोनों याद कर लेना इसका ही एक मतलब क्या होता है 14 सही 2 बटे 7 और दोनों का मतलब क्या होता है एक बटे 7 दोनों एक ही बात है इसकी भिन्न में पहले होती है एक बटे 7 ये चक्रिद्दी ब्याज है ठीक है और आप से पूछा है कि बताओ भाई मूलधन क्या होगा ठीक है अब सवाल को उन्होंने काफी उलजा दिया हाँ जी बिलकुल रोज क्लास होती है ड्रेगुलर क्लास में लेता हूँ सवा 10 से सवा 11 अभी चक्रिद्दी ब्याज चल रहा है आगे हम और दूसरे जो जो टॉपिक आप डिमांड करते जाओगे वो मैं पढ़ाते जाओगा पर जो भी पढ़ाओंगा एकदम डिटेल में प चलेगा पर एक बार आप पढ़ लोगे क्योंकि देखो सवाल बहुत सारे होते हैं चोटे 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 बहुत सारे टाइप्स होते हैं तो अगर सब को अच्छे से कराना है तो टाइम लगेगा अब आप चाहते हो कि जल्दी भी हो जाए और अच्छे से भी हो जा चलो, शुरू करते हैं इसको, अब हम इस सवाल में क्या करेंगे, इसको समझना आप जरा ध्यान से, यह सम्में हटा रहा हूँ, यह तो आपके लिए मैंने समझाने के लिए लिख दिया था, अब यहां दिक्कत यह है, देखो आगे और ऐसे सवाल आएंगे, एक और टाइप जिसमें आपको मूलधन दिया ही नहीं होता, तो जब भी मूलधन न दिया जाए, तो एसे केस में मूलधन को कुछ मान लेने में, क्वेश्चन भूत आसान हो जाएगा, एक तरीका है कि मूलधन को हम कुछ मान लें, दूसरा तरीका है बिना माने उसको solve करें, टाइम लगे एक साल, 146 दिन मतलब हमें 2 साल का पहले solve करना है, फिर 146 दिन को देखेंगे, मतलब हमें क्या होगा जब हम tree बनाएंगे, तो पहले एक value आईगी, फिर एक value आईगी और इसका, मतलब जो भी मूलधन है, पहले उसका 1 बटे 7 निकालेंगे, तो इससे कुछ न कुछ ब्या जाएगा, फिर उसका 1 बटे 7 निकालेंगे, मतलब ऐसी संख्या लेना है, जो 7 से कटे, तो हम जो भी मूलधन लेंगे, उसमें 7 कितनी बार आना चाहिए, दो बार, देखो value कैसे बटे में 365, इसका मतलब क्या होता है, ये 73 से गटेगा 2 बार, और ये 73 से गटेगा 5 बार, ठीक है, मतलब हमें आखरी में जाके 5 से भी भाग देना पड़ेगा, तो ऐसी संख्या हो, जिसमें 5 भी आ जाए, तो अब आपका काम हो गया, देखो, ठीक है साथ और साथ कितना होता है, उननचास उननचास का अगर आप 5 बुना करते हो, तो 245 आएगा क्या ठीक है, तो मान लो, कि मूलधन कितना है, 245, clear है 7 इंटू 7, 49 49 इंटू 5, अब आप देखो, कितना आसान सवाल है, दो साल का सवाल है, तो ये लिखा मैंने पहला साल, ये लिखा मैंने दूसरा साल ठीक है, ध्यान से समझना आकरी तक बहुत अच्छे समझ मैं आएगा, तो अब हम क्या करेंगे सबसे पहले 245 पर 14.28% मतलब एक बटे 7 ब्याज लगाएंगे तो 7 से कटेगा कितनी बार? 7 तिया 21, ठीक है और 7 इंटू 5 पैंटिस तो पहले साल का ब्याज 35, दूसरे साल का ब्याज भी 35, ठीक है फिर बापस से ब्याज पर ब्याज लगेगा कितना ब्याज लगेगा 5, तो मैंने इस पर बापस से एक बटे साथ लगा के कितना लिख दिया मैंने 5 ठीक है इतना समझ में आया अब देखो सिर्फ पहले साल का ब्याज कितना है 35 है न और मुझे एक साल के साथ 146 दिन चाहिए तो अब मुझे 146 डेज चाहिए अब मुझे बताओ ये कितना है 35 और 540 ये 365 दिन का ब्याज है ज से कटेगा ये 8 बार 8 दुनी 16 तो सिर्फ 146 दिन का ब्याज कितना होगा 16 समझ में ही बात जोड़ दो सबको 6 और 5 11 3 4 और 1 5 तो टोटल एक साल 146 दिन का ब्याज कितना होगा 51 पर कब जब मूलधन 245 होगा तब ठीक है अब बात ध्यान से सुनना अब हम क्या करेंगे मूलध मूलधन अगर 245 हो तो ब्याज कितना लगता है 51 ठीक है पर एक्ष्वल में ब्याज कितना लगा है ये देखो 408 है ना तो देखो नियम ये बोलता है कि हमें रुपे में दिया है 408 तो 408 अगर ब्याज है तो मैं भाग भी किसका दूगा ब्याज का और मूलधन पूछा है तो मूल्धन हमने क्या माना था? 245 तो 245 यहा रख देंगे. भई, रियल में ब्यास तो 408 रुपए है ना, हमने 245 माना तो 59 बनाया, पर रियल में तो 408 रुपए ब्यास है, तो 408 अगर 59 है, तो 245 क्या होगा? ध्यान से देखो, 8 वर कट रहा है क्या? यह 8 वर कट गया, 8 का गुणा कर दो, 8 पंजे 40, 8 चोग 32, 32 और 4, 38, और 16, 17, 18, 19, 1980 रुपए यह आजाएगा हमारा मूल्धन, कहा गया, कुछ गलती करीगे मैंने, 40 का 0, 4, 32, और 4, 36 होगा, 1960, यह हो जाएगा हमारा आंसर, आप्शन नमबर C, समझ में आया, देखो, यहाँ पर क्या होगा, यह मैं आगे आपको और सिखाऊंगा, एक क्वेस्चन में ने लिया है, ताकि आपको यह समझ में आ जाए, कि अभी और भी चीजें हैं, अभी और गुणजाईश बाकी है, बाकी मैं आपको आगे यह सब सिखाऊंगा, कि मूल्धन कैसे माना, एक बार जल्दी से मैं बता देता हूँ, मूल्धन कैसे माना, 245 वो आपको समझ में आ गया होगा, है ना, 245 रुपे पर, अगर हम एक बटे साथ निकालेंगे, तो पहले साल का ब्याज 35, दूसरे साल का ब्याज भी 35, और ब्याज पर ब्याज, तो 35 का बापस से एक बटे साथ लिया, तो वो आ गया 5, अब देखो, 35 और 5 कितना होता है, 40, पर ए 40, पूरे 365 दिनों का ब्याज है, जबकि हमें चाही 146, तो जब हमने 73 दुनी, 73 पंजे, 5 से 8 बार, 8 दुनी, 16, तो केबल 146 दिनों का ब्याज कितना है, 16, हमने इन दोनों को जोड़ दिया, तो टोटल आ गया 51, पर वास्तों में ब्याज तो 408 है, तो हमने क्या करा, कि वास्तों में ब्याज 408 है, पर हमारे हिसाब से ब्याज कितना है 51, कितने मूलधन पे 245 पे, तो एक्च्वल में मूलधन क्या होगा, पूरा हमने सॉल्व किया, हमारा आंसर आ गया, 1960 रुपे, ये चीज में आगे आपको और सिखाऊंगा, घबराना मत, कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, सब चीज आगे अच्छे समझ में आएंगी, चिंता मत करो, ठीके, प्रिंसिपल कैसे एजियूम किया, वो मैंने आपको बताया, थोड़ा सा वीडियो को बाद में रिवाइन करके देखना, क्योंकि वो मैं बता चुका हूँ, ठीके, क्योंकि देखो टाइम हो गया है, और अभी हम लोग एक टाइप और बचा है, समझ में आया सभी को कैसे करना है, और अभी आगे ये टाइप और आएगा, मूलधन मानगर करने वाले अभी बहुत सारे सवाल आगे आएंगे, ये तो क्योंकि जस्ट 146 दिन था तो मैंने आपको इस सवाल बता दिया, आगे और भी हम करेंगे, तो चिंता मत करो, आगे सिखाऊंगा मैं आपको और सवाल, चलो, आगे बढ़े, अब एक नया बहुत इंट्रेस्टिंग टाइप आपका और इंतजार करना है, ओके, इंग्लिश का भी दियान रखेंगे, ठीक है, इंग्लिश में अगर कुछ दिक्कत होती है, तो बता दिया करो, इंग्लिश में भी बता दूँगा मैं, चलो, अब मैं आपको क्या नया सिखाना चाह रहा हूँ, देखो, हमारा है अगला टाइप नंबर 7, ये एक नया सवाल है, और आपको शाम तक इन सब की PDF भी मिल जाएगी, टेलिग्राम ग्रूप जॉइन कर लेना आप लोग, देविनर्स इंस्टिडियोट आदित्ति पटेल नाम से आपको ग्रूप मिलेगा, अगला हमारा सवाल है, मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, पहले में इसके ट्रिक बता देता हूँ, कि इसमें ट्रिक क्या होती है, और आप कहोगे तो मैं उसका लॉजिक भी बता दूँगा, कि उसके पीछे का रीजन क्या है, हम ऐसा क्यों करते हैं, तो पहले तो ट्रिक समझ लो क्या है, देखो, अगर कभी भी यहां क्या बोला है, दो सो पच्चिस रुपए, दो साल में कितना बन गए, दो सो चपन रुपए बन गए, ठीक है, तो आपको बताना है rate of interest क्या है, एसे सवालों में हमेशा क्या पूछा जाता है, rate of interest क्या होगा, ठीक है, अब एक बात ध्यान रखना, कि कभी भी सवाल अगर दो साल का है, तो आप हमेशा वर्गमूल लगाना, अगर सवाल तीन साल का है, तो आप हमेशा घनमूल लगाना, एसे ही आगे बढ़ते जाएगा, ठीक है, समझो, यहाँ सवाल कितने साल का है, दो साल का, तो मैं वर्गमूल लगा दूँगा, दोनों संख्याओं पर, ठीक है, दो सो पच्चिस किसका वर्ग होता है, पंदरा का, 256 किसका वर्ग होता है 16 का तो ये जो आता है न ये पता है principal और amount मुलधन और मिश्चिधन का नुपात है कि अगर 15 रुपे उधार दिये होंगे तो वो क्या बन गए होंगे एक साल में 16 मतलब कितना ब्याज लगा एक किस पे 15 पे और गुणा कर दिया 100 का solve करोगे 15 into एक बटे 15 की value वैसे भी आपको याद होनी चाहिए नहीं याद है तो हल करना आपका answer आएगा 6 सही 2 बटे 3 ये हो गया हमारा solve समझ में आया logic में आपको बता रहा हूँ पहले आप method समझ लो करना क्या है 2 साल का सवाल आया तो वर्गमूल 3 साल का सवाल आया तो घनमूल और ये आगे बढ़ता जाएगा 4 साल का सवाल आया तो हमें देखना पड़ेगा कि किसकी घाच चार है और एक सवाल आपके दिमाग में आएगा जो offline वाले बच्चे भी हमेशा मुझस से करते है कि सर अगर किसी संख्या का वर्ग ना आये तो तो ऐसा कभी नहीं होगा कि ये किसी संख्या के वर्ग या घन square या cube नहों और अगर नहों तो क्या करना है वो भी मैं आगे आपको सिखाऊंगा ठीक है पर अभी जो बता रहा हूँ वस वो सुल लो समझ में आया अब जैसे एक और चोटा से सवाल मान लो यही सवाल तीन साल में आ जाए अगर मैं आपसे कहूँ कि बताईए 216 रुपे 3 साल में 343 रुपे बन गए आप चाहो तो और 0 आगे लगा लो कोई दिक्कत नहीं उसमें है ना 21600 रुपे 3 साल में 34300 रुपे बन गए ब्याज की दर बताओ तो बेसिकली हम इसमें क्या करते हैं पता है हम रेशो बनाते हैं अनुपाद बनाते हैं तो अनुपाद में पहले तो देखो कॉमन क्या है इसको छोड़ो 3 साल का सवाल है तो घन मूल लगाना पड़ेगा ठीक है 216 किसका घन होता है 6 का 343 किसका घन होता है 7 का मतलब 6 रुपे क्या बन गए 7 कितना बढ़ गया 1 है ना किस पे बढ़ा 6 पर और गुणा करती आपने 100 पर तो आप बोलोगे ब्याज की दर कितनी है 16 सही 2 बटे 3% आया समझ में तो 2 साल का सवाल हो 3 साल का सवाल हो 4 साल के जनरल ही नहीं आते हैं बाकि इस तरीके से आप सारे questions कर सकते हो clear है अब आप में से कई लोग चाहा रहे है कि सर इसका logic बता दू तो सुन लो logic क्या होता है देखो इसके पीछे logic जो है actual में इसका formula है देखो आपको formula पता है क्या हमारे चक्वर्यत दिव्याज का formula होता है amount मिश्रिधन बरावर मूलधन P1 plus R upon 100 की power N देखो यहां मिश्रिधन क्या बोला है 256 इसको रखदो मूलधन क्या बोला है 225 इसको रखदो 1 plus R R तो निकाल नहीं है नहीं पता और कितने साल में 2 साल में अब 256 को यहीं रहने दो 225 को इसके नीचे ले आओ और बरावर में क्या बचेगा 1 plus R upon 100 की power 2 यहीं बचेगा तो आप क्या करोगे अगर इस 2 को यहां से हटा दो ठीक है इस 2 को अगर हटा दो तो वो इधर वर्ग मूल बन जाएगा अब इधर देखो 256 किसका वर्ग होता है 16 का 225 किसका वर्ग होता है 15 का और यह जो 1 plus में है वो इधर आके माइनस हो जाएगा और बचेगा कितना आर बटे 100 ठीक है 15 एकम 15 16 में से 15 गया 1 बटे 15 यह 100 इधर आ जाएगा और बरावर में हो जाएगा आपका आर 100 बटे 15 यही तो हमने किया था 15 पर एक रुपे ब्याज लगा था आंसर आएगा आपका 6 सही 2 बटे 3 तो देखो बात क्या है मैं आपको क्या समझाना चाहरा हूँ यहाँ जो एन आएगा भई 2 साल का सवाल आएगा तो आप 2 रखोगे 3 साल का सवाल आएगा तो 3-4 साल का सवाल आएगा तो 4 तो हमेशा वो हटके या तो वर्ग मूल बनेगा या घन मूल बलेगा तो जो भी संख्या है अगर संख्या है कट रही है तो काट दो नहीं तो जो है वही रहने दो वो ज़रूर किसी ना किसी के वर्ग या घन होंगे इसलिए आपको चिंता नहीं करनी है इस तरीके से actual में वो trick बनी है बाकि आपको मैंने logic बता दिया कि उसके पीछे का reason क्या है समझ में आरी ये बात इसलिए चिंता मत करो इतना सब करने की जोरत नहीं है simple सा funda मैंने आपको बताया है उससे करो देखो अगला question करते है अगला हमारा सवाल है तो मैं बताऊंगा एक बार कोशिश करके ज़रूर देख लो हाँ शिवानी समय को भी बढ़ाने पर हम काम करते है वैसे समय रोज लगबग बढ़ी जाता है हमारी क्लास एक गंटे की होती है पर लगबग 15-20 मिर्ट तो डेली एक्स्ट्रा होता ही है ठीक है देखो अब हम क्या करेंगे पहले आपने देखा कि दो साल है तो मैंने कहा तेविस सो चार रुपे दो साल में 25 रुपे बन गए है अब आपका मुझे नहीं पता कि आपको वर्ग याद है कि नहीं बाकि मुझे तो याद है मुझे पता है, 2304 जो है, देखो, दो साल आया, मतलब वर्गमूल लगेगा, दोनों पे वर्गमूल लगेगा, 2304 किसका वर्ग होता है, 48 का, 25 किसका वर्ग होता है, 50 का, मतलब 48 रुपे थे, वो 50 बन गए, ठीक है, तो कितना ब्याज लगा, 2 रुपे, किस पे लगा, 48 पे, औ आणसर आजाएगा 4 सही 1.6 प्रतीशत, option number C, ओके, यादो जी आप जारकंट से हैं, चलो बहुत अच्छी बात है भई, क्या हाल चाले जारकंट के, ठीक है, अब देखो, अब आप में से कई लोगी दिमाग में आ सकता है कि सर इसको काट ले तो क्या होगा, देखो, अगर 234 चार और 25 दोनों कट सकते हैं, काट लेते हैं, चलो, इनको अगर हम काट के देखें, तो या फिर आप एक काम और कर सकते हो, किस से कट रहे हैं, 4 से कट जाएंगे क्या दोनों, देखो, 4 से गर इसको कैंसल करें, तो 4 से कट जाएगा, ये 5 बार, और 4 से कट जाएगा, 7 बार 4 सत्य 28, 4 x 6 24 देखो दोनों में मैंने 4 का भाग दिया है इसमें अगर 4 का भाग देंगे तो 4 x 6 24 वैसे भी 24, 4, 2, 8, 4, 25 अगर दोनों कट रहे हैं भाई अगर इनका मैं अनुपात बनाओ कि 2300, 4 और बटे में 2500, क्या ही कट रहे हैं तो ये दोनों 4 से कट रहे हैं तब भी आंसर सेम आएगा आपका ये किसका वर्ग होता है 24 का ये किसका वर्ग होता है 25 का बात वही है, एक रुपे ब्याज लगा किस पे 24 पे, गुणा 100, आंसर आपका अभी भी सेम आएगा, तो अगर कभी संख्या है कट रही है तो भी आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा ओके चालो बहुत अच्छी बात आगे बढ़ें समझ में आ गया होगा अब अगला question देखो फिर मजाएंगा आपको ठीक है थोड़ा सा उधर का part कट रहा है compound interest पर बाकी ताकी आपको अच्छे देखें इसलिए मैं question को थोड़ा सब बढ़ा कर रहा हूँ एक हजार चोबिस रुपए तीन साल में चवदा सौनठावन मज जाते हैं आपको बताना है दर क्या है बहुत ही मज़दार सवाल ओके राजिस्थान से हैं ITC study point संजीव गौरकपूर उत्तरप्रदेश से हैं चलो thank you आशिश बिल्कुल question के level हम increase करेंगे हम धीरे-धीरे level बढ़ाते ही जा रहे हैं अभी तो हमारा basic खतम हुआ है अब जो कल से आपको जो और questions मिलेंगे बहुत अच्छा level मिलेगा क्योंकि मेरी आदत है basic clear नहीं कराता हूँ तो फिर मैं आगे नहीं बढ़ा सकता तो इसलिए basic clear कराना बहुत जरूरी है चलो इसमें देखें बस मुश्किल से 5 मिनिट में हमारी class खतम होने वाली है ज्यादा questions नहीं बचें अब फटा-फट हम questions को solve करेंगे तो 5 मिनिट के अपना जो आने वाले 3-4 questions से वो solve हो जाएंगे इधर ध्यान दे 1024 रुपए 3 साल में 1458 रुपए बन जाते हैं अब दिक्कत यह है कि 3 साल आया 3 साल आया मतलब क्या होना चाहिए क्यूब घन होना चाहिए 1024 किसी का घन नहीं होता 1458 किसी का घन नहीं होता 1024 भी किसी का घन नहीं है 1458 भी किसी का घन नहीं है तो मैं पहले तो देखूँँगा कि क्या यह कट रहे हैं दोनों 2 से कट जाएंगे तो 2 से अगर इसको मैंने काटा तो यह 512 बन गया 2 से अगर इसको काटा तो ये 729 बन गया ठीक है तीन साल का सवाल है मैंने कहा था ना कि जरूर वो किसी ना किसी के cube या square होंगे वर गया घन तो वो किसी ना किसी के जरूर होंगे तो आपको कुछ नहीं करना है 512 किसका घने 8 का 739 किसका घने 9 का 8 से 9 लग गया मतलब 1 रुपे ब्याज किस पे 8 पे गुणा कर दिया आपने 100 का rate of interest आगे आपका कितना 12% ठीक है option नमबर A कोई दिक करत MPSI की वेकेंसी अरविंद इस साल के आखरी तक आने की उम्मीद है क्योंकि बाकी वेकेंसी आईगी ये confirm है ठीक है चलिए clear समझ में आ गया तो एसी स्थिती बन सकती है बाकी square cube जरूर किसी न किसी के होंगी चलो छोटे छोटे दो-तीन सवाल और कर लेते हैं और class आज की फिर हम end करते हैं 27 से कुछ रुपे तीन वर्ष में अब देखो इज़वार सवाल पढ़ो अब फिर बहुत अच्छा सवाल है आशिश अभी और भी नए questions आएंगे जो मैंने offline class में नहीं करवाए है क्योंकि देखो कोई भी चीज़ पढ़ाएंगे तो जो basic questions है वो तो same रहेंगे इसलिए मैं यहां भी एकदम zero से पढ़ा रहा हूँ तो मुझे questions तो वही लेने पढ़ेंगे बाकि कुछ ऐसे सवाल भी यहां पर मैं करवाऊंगा कुछ types ओर अलग करवाऊंगा जो मैंने offline में नहीं बताये होंगे तो मैं यहां करवा दूँगा औरो टाइम हमारा सवा 10 बजे से है ठीक है लास्ट के 5 मिनिट सबका reply भी देंगे चलो इसको solve करें कुछ रुपए 3 वर्ष में 8 गुना हो जाते हैं दर ग्यात कीजिए तो देखो कुछ रुपए माना 1 रुपए हैं कितने साल में 3 साल में कितने हो गए 8 गुना हो गए दर ग्यात करें कुछ भी मान लो 1 रुपए थे वो क्या बन गए 8 कितने साल का सवाल है 3 साल का तो दोनों पे क्या लगा दो क्यो बूट 1 एक ही रहेगा 8 किसका घन होता है 2 का तो एक रुपे बन गए दो रुपे, एक रुपे ब्याज लगा, किस पे लगा, एक पे, गुणा कर दिया 100 का, ब्याज की दर कितनी आ गई 100%, सवाल भई था, पूछने का तरीका लग था, ठीक है, चलिए, next question देखते हैं, अगला हमारा जो question है, उसको समझ लेते हैं यहापे, इसके बाद हमारा next question है, question number 28, ये भी सवाल इसी से मिलता जुलता है, बाकी थोड़ा सा आप यहाँ पे ध्यान देंगे, कि कैसे हम इसको solve करेंगे, देखो, क्या सवाल है आपका यहाँ पे, बात समझना, देखो मैं आपको वही सवाल बता रहा हूँ, क्या-क्या और अलग- चकुरिद्धी व्याज बार्षिक चकुरिद्धी से कुई राशी दो वर्ष में 2.25 घुना हो जाती है, जैसे हम बापस वही करते हैं, माना 1 रुपे थे, वो 2 साल में 2.25 हो गए, कितने साल में, 2 साल में, अब यहाँ पे देखो, दशमलो आ गया, तो कुछ मत करो, आप द दोनों पे, तो 100 किसका वर्ग होता है, 10 का, 15 किसका वर्ग हो, 25 का वर्ग क्या होता है, 15, तो 10 पे 15 हो गया, मतलब 5 रुपे ब्याज लगा, 10 पे गुणा कर दी आपने 100 का, rate of interest आपका आगया 50%, ठीके, सेम सवाल था, थोड़ा सा पूछने का तरीका चेंज हो गया, देखो, अच्छा एक सवाल है कि सर एक रुपे न मान के 5 रुपे मान ले तो, अगर आप जैसे, पिछले वाले सवाल में, एक से वो 8 गुना हो गया, अगर 5 मानोगे, तो वो कितना हो जाएगा 40, पर कटने के बाद तो बापस एक और 8 ही आएगा, तो अगर आप कुछ और संख्या भी मानोगे, तो कैंसिल होने के बाद अनुकवाद भई मिलेगा, इसलिए एक मानोगे, तो ज़्याद अच्छा रहेगा, हमारी ओफलाइन क्लास से शिवानी इंदोर में है, विनर्स इंस्ट्रीट के नाम से, चाल, नेक्स्ट अगला क्वेस्चन देखें क्या है, टोटल 30 यह हमारा 29 सवाल है, इसको भी मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ, काफी easy question है यह वाला भी, देखो, सवाल वही है, कि 5 रुपे जो हैं, बढ़ लो आप सवाल को अच्छे से, 5 रुपे, 5 वर्ष में 625 रुपे और 7 वर्ष में वही क्या बन जाते हैं, 784 रुपे हैं, तो आप से पूछा है, दर ग्यात करें, तो लॉजिक अभी वही चलेगा, आप यह देखो, कि कितने साल का अंतर है, 2 साल का अंतर है, मतलब क्या लगेगा, वर्ष मूल, 3 साल का अंतर होता था घणबूल, ठीक है, तो 625 किसका वर्ष में होता है, 25 का, 784 किसका वर्ष में हो बिलकुर, देखो, हमारी क्लास को वैसे भी गंटे 20 मिट तो हो गए, और आकरीं 5 मिट बात करेंगे, तो 1.5 गंटे होई जाना है, चलो, लास्ट क्वेशन की तरफ हम बढ़ते हैं, और इसका अंसर आप ही लोग देंगे, इसको मैं सॉल नहीं करूंगा, और इसकी PDF शाम को डाउनलोड कर लेना है, टेलिग्राम ग्रूप पे आपको इसकी PDF मिल जाएगी, इसको सॉल डाउनलोड कर लेना, ठीक है, अगला क्वेश्चन बहुत आसान है, बिलकुल बिजिश, प्रयागरा जाएंगे और आपसे मुलागात करेंगे, जब भी आउंगा मैं आपको चली अगला, बहुत ही आसान सवाल, जल्दी बताओ, क्या आएगा, क्या बोला गया है आपसे, देखो, आपसे का है कि 6 साल में 1000 रुपे, है ना, या हम जैसे लिख रहेते हैं, वैसी लिख लेते हैं, 6 साल, और इधर आजाएगा आपका 9 साल में 1331 रुपे, बहुत ही इज और ये किसा घन होता है, 11 का, अंदर कितने का है, 1 का, बटे में 10, और गुणा करा 100 का, आपका आंसर आजाएगा, rate of interest is 10%, that's it.